एग्जाम में जब आप बैठते हो तभी आपको इस चीज़ की इंपॉर्टेंस पता लगती है कि एक्चुअल में एमसीक्यूज कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार हम लोग खुद से परसेप्शन इस तरह से बना देते हैं एग्जाम्स के लिए कि वहाँ पे इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, बट एक्चुअल में जो रियलिटी होती है रिगार्डिंग द क्वेश्चन वो हमेशा अलग होती है। और इसी चीज़ को आप बताने के लिए, शो करवाने के लिए हम लोग आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस ईयर के MCQs from the different parts of Jammu and Kashmir jkssb exam, so that कि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। So guys, welcome back in your own YouTube channel जिसका नाम है jkssb online tutorial। अगर आप jkssb के vlw exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग चाहते हैं vlw exam का best study material, free test test series और इसके साथ jkssb के सभी क्वालिफाइड टीचर्स, तो आप लोग इंस्टॉल करिए हमारी jkssb online tutorial app from Play Store. और इस ऐप के ऊपर आपको सबसे best content from the jkssb qualified teachers provide किया जाएगा। Thank you so much. चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। लास्ट jkssb exam में पूछे गए क्वेश्चन आंसर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन आंसर होंगे वो होंगे आपके J&K GK के रिलेटेड। देखिए, जम्मू एंड कश्मीर इकोनॉमी अलग है, जेके ज्योग्राफी अलग है, जेके हिस्ट्री अलग है, तो जेके जीके भी अलग है, ठीक है। तो ये जनरल नॉलेज वाले जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो सारे के सारे आपके इस पोर्शन में पूछे जाएंगे। और अब मतलब एक रैंडम जो नॉलेज होती है डिफरेंट डिफरेंट J&K में जो डिफरेंट प्लेसेस हैं जो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, और uh, उसके रिलेटेड वो सारा का सारा आपका जीके पोर्शन में आता है। और जीके पोर्शन में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जितने भी क्वेश्चन हम आ, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो सारे के सारे प्रीवियस jkssb exams में पूछे गए। चलिए पहले क्वेश्चन की अगर आप बात करें तो ये जूनियर असिस्टेंट एग्जाम 2022 में पूछा गया है। तो क्वेश्चन है आप लोगों का कि जो श्राइन है बाबा चमलियाल, ये किस डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, लोकेटेड है जम्मू कश्मीर के? बताइए कि जम्मू कश्मीर के कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जो बाबा चमलियाल श्राइन जो है वो लोकेटेड है, बताइए। इसका आंसर अगर किसी ने एग्जाम दिया होगा तो पता होगा। इसका आंसर जो है मैं आपको बता दूं, आंसर है इसका Samba district. Okay, Samba district में ये श्राइन जो है वो लोकेटेड है। ऑलराइट, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और ये क्वेश्चन भी आपका जूनियर असिस्टेंट में पूछा गया है 2022 में। और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली बात ये पूछी गई है कि कौन सी ऐसे एवरलास्टिंग ग्रीन वैली है जो लाइंग करती है कहाँ पे, north east of Bhaderwah town of Doda district. बताइए भाई, डोडा डिस्ट्रिक्ट के नॉर्थ ईस्ट भद्रवाह वाले साइड पे एवरलास्टिंग ग्रीन वैली कौन सी है, कौन सी लाई करती है? चलिए बताइए, ये आपके सामने ऑप्शंस हैं। ओके, आप बता सकते हैं इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको नहीं पता तो इसका आंसर है जय वैली, ठीक है, जय वैली जो है वो इसका आंसर है। ऑलराइट, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन में ये क्वेश्चन भी जूनियर असिस्टेंट में पूछा गया है और इस क्वेश्चन का आंसर तो आप सभी को पता होना चाहिए जो लोग jkssb exam की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि it's a very common question. और क्वेश्चन में पूछा गया है कि पॉपुलर फॉर्म बताइए भाई किसकी, फोक म्यूजिक की जम्मू कश्मीर में। नीचे जितने भी आपको ये ऑप्शंस दिए हैं बताइए इनमें से कौन सी पॉपुलर फॉर्म है फोक म्यूजिक की इन जम्मू एंड कश्मीर। तो इसका आंसर अगर आपको नहीं पता तो इसका आंसर है Chakri. Okay, Chakri is the right answer of this question. Alright, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो होली प्लेस है बाबा डंसर की, वो किस जम्मू के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, जम्मू कश्मीर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में Baba Dhansar holy places located है, होली प्लेस लोकेटेड है। तो ये क्वेश्चन भी मुझे मेरे आइडिया से आप सभी को आता है और ये क्वेश्चन भी जूनियर असिस्टेंट एग्जाम में पूछा गया 2022 में और इसका आंसर है रियासी, ठीक है, ये रियासी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बहुत ही सरप्राइजिंग क्वेश्चन होगा बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। आ, बता दूं क्यों, क्योंकि क्वेश्चन ये पूछा गया है कि इसमें से जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स दी हैं बताइए इसमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट कश्मीर वैली का पार्ट है, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि ये जो है ये तो जम्मू में पड़ती हैं, तो बारामूला ही इसका आंसर है। और ये क्वेश्चन भी आपका जूनियर असिस्टेंट में पूछा गया है। सो my dear, ये क्वेश्चन को डिस्कस करने का मेरा जो मकसद है वो सिर्फ यही था कि एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ बेसिक स्टैंडर्ड के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, बेसिक स्टैंडर्ड से ही पूछे जाते हैं। इवन 60% जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपका बेसिक से ही पूछा जाता है। बट प्रॉब्लम ये है कि बेसिक कोई नहीं करता, हर कोई हाई लेवल एडवांस लेवल पे लगा हुआ है, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो मैं आप लोगों के साथ ये क्वेश्चन इसीलिए शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये पता लगे एग्जाम में क्या आता है, और जब आप किसी भी चीज़ के लिए पढ़ो तो you have to start from your basic standard. Okay, so all the best. Next video में एक अच्छे, अ, प्रीवियस क्वेश्चन के साथ मिलेंगे किसी और टॉपिक के, अ, टॉपिक पे। तब, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.